प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है विधानसभा समीक्षा। आलेख सतीश एलिया, वाचन स्वर संयुक्ता बैनर्जी। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षण को 10 साल की अवधि के लिए बढ़ाए जाने संबंधी संविधान के 126वें संशोधन विधेयक के अनुसमर्थन के लिए संकल्प पारित करने बुलाया गया मध्यप्रदेश विधानसभा का दो दिवसीय विशेष सत्र आज शुरू हुआ। लेकिन पहले दिन ये संकल्प कार्य सूची में शामिल होने के बावजूद सदन में पेश नहीं किया गया। वर्तमान विधानसभा के सदस्य बनवारी लाल शर्मा और पूर्व विधायक रूगनाथ सिंह आंजना के निधन पर उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित कर शोक स्वरूप विधानसभा की कार्यवाही दिन भर के लिए स्थगित कर दी गई। अब ये संकल्प शुक्रवार को पेश और पारित होने की संभावना है। राष्ट्रगीत वंदे मातरम के साथ विशेष सत्र की कार्रवाई शुरू हुई। अध्यक्ष नर्मदा प्रसाद प्रजापति ने जौरा से कांग्रेस विधायक बनवारी लाल शर्मा और रतलाम जिले के पूर्व भाजपा विधायक रूगनाथ सिंह आंजना के निधन का उल्लेख किया। अध्यक्ष ने दोनों के व्यक्तित्व पर प्रकाश डालते हुए उनके अवसान को अपूरणीय क्षति बताया। मुख्यमंत्री कमलनाथ ने कहा कि बनवारी लाल शर्मा जी हमारे इस सदन में साथी रहे, समाज सेवक थे और एक ऐसे व्यक्ति जिन्होंने अपना राजनैतिक जीवन सरपंच के रूप में शुरू किया। सरपंच से वो जनपद में पहुंचे। सहकारिता के क्षेत्र में उनका बड़ा योगदान रहा। वो सहकारिता से जुड़े हुए थे। पिछले साल बीमारी के बावजूद वो एक ऐसे विधायक थे, अगर मैं गिनती करूं कि कौन सबसे ज्यादा मुझे मिलते थे। उनका स्वास्थ्य ठीक न होने के बावजूद वो अपने आवेदन ले आते थे, अपने क्षेत्र की चिंता करते थे और मैं उनसे हमेशा कहता था कि आप मत आइए, आप अपने किसी प्रतिनिधि को भेज दीजिए। ऐसे एक साथी, ऐसे एक जनसेवक जिनकी अपने क्षेत्र के प्रति इतनी चिंता थी, आज हमारे बीच में नहीं रहे। उन्होंने कहा कि आपने उनके जीवन के बारे में उल्लेख कर दिया है, मैं दोहराना नहीं चाहता हूं, पर मैं ये जरूर कहना चाहता हूं कि हम सबका कर्तव्य अपने क्षेत्र के प्रति है, जिन्होंने विश्वास से हमें यहां पर बिठाया है। और एक ऐसे व्यक्ति जो चल भी न पाए, बोल भी न पाए, आप लोग संपर्क में आते होंगे, पूरा सदन उनके संपर्क में आता था। अंत में जब वो बोल भी नहीं पाते थे तब भी बनवारी लाल शर्मा लिखकर आवेदन लेकर आते थे। मैं उनको श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं, प्रार्थना करता हूं कि उनकी आत्मा को शांति मिले। उन्होंने आगे कहा कि श्री रूगनाथ सिंह जी भी हमारे सदन के सदस्य रहे। मेरा उनसे परिचय नहीं था, पर उन्होंने राजनैतिक जीवन में अपना स्थान बनाया, संसदीय जीवन में अपना स्थान बनाया। मैं उनके प्रति भी श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। नेता प्रतिपक्ष गोपाल भार्गव ने कहा कि इसी विधानसभा के कार्यकाल के सदस्य और ऐसे व्यक्ति जो सामान्य परिवार में रहकर जमीन से ऊपर उठकर यहां विधानसभा तक आए, मुश्किल से उनका एक साल का कार्यकाल हुआ होगा, वो हमारे बीच में नहीं रहे। ईश्वर की इच्छा है, ईश्वर का विधान है, कोई दुर्घटना में मृत्यु होती है, कोई बीमारी से मृत्यु होती है, कोई सामान्य मृत्यु होती है, लेकिन बनवारी लाल जी का जाना निश्चित रूप से एक ऐसे व्यक्ति का जाना है, जैसा कि सदन के नेता और मुख्यमंत्री ने कहा कि ये एक आम आदमी का जाना था, भले ही वो विधायक थे।
अध्यक्ष महोदय, जिस आसंदी पर आप बैठे हैं, इस आसंदी पर पिछले वर्षों में मैंने देखा है कि जब श्रीनिवास तिवारी जी दस वर्षों तक इस आसंदी पर बैठे और उसके बाद में रोहाणी जी और भी हमारे अनेक माननीयों ने इस आसंदी को सुशोभित किया। समय समय पर इस विषय पर चर्चा होती है कि ऐसा आखिर होता क्या है और क्यों होता है। हम यहाँ 230 लोग हैं और कभी कभी इन पाँच वर्षों में ये संख्या आठ से लेकर दस तक पहुँच जाती है। हमने कई समाजशास्त्रियों और मनोवैज्ञानिकों से चर्चा की। हमारी जिंदगी आपाधापी और अनिश्चितता से भरी है। मेरा मानना है कि राजनीति में रहकर चाहे विधायक हो, सांसद हो, पक्ष के हो, विपक्ष के हो, जितना कठोर परिश्रम और मानसिक शारीरिक तनाव होता है, इस कारण से भी कभी कभी आयु का क्षरण होता है और बीमारियाँ भी होती हैं। हमारी अनिश्चित दिनचर्या होती है, रात्रि दो तीन बजे तक जागते हैं, शादियों में शामिल होते हैं, शोक में भी शामिल होते हैं, कहीं भी कभी भी जाते हैं, दौरे पर भी रहते हैं। बनवारी लाल जी के लिए हमें बहुत दुख है, वे असमय हमारे बीच नहीं रहे। अध्यक्ष महोदय, वे आयु में मुझसे भी कम थे। मैं सोचता हूँ कि इस विषय पर चर्चा होनी चाहिए कि आखिर किस कारण से ये होता है। यदि कहीं कुछ ऐसा हो सके, जैसा कि मैंने पूर्व में कहा कि ये सब कुछ ईश्वर का विधान है, हम इसमें कुछ नहीं कर सकते, लेकिन जब ये संख्या बढ़ जाती है तो इसके लिए इसी भवन में कुछ प्रयोग भी हुए हैं। इस संबंध में कुछ लोगों की मान्यता है और कुछ लोगों की नहीं भी है। कोई इस विषय को मानता है और कोई नहीं भी मानता है। इस संबंध में कुछ अनुष्ठान भी हुए, कुछ लोगों ने उसका हास्य भी बनाया, कई लोगों ने मजाक भी बनाया और कई लोगों ने उसे माना भी। मैं अपने सभी साथियों से कहना चाहता हूँ कि हम इतने मानसिक तनाव में न रहे। परिश्रम करना ठीक है, परिश्रम करना पड़ता है। हमें आगे का भविष्य देखना होता है कि आगे हम क्या करेंगे, कहाँ जाएँगे, दोबारा चुनाव लड़कर आना है, चुनाव जीतना है। अध्यक्ष महोदय, मैं कहना चाहता हूँ कि हम राजनीतिज्ञ एक प्रकार से दो रूपों में जीते हैं। एक तो हमारा स्वयं का व्यक्तिगत जीवन होता है और दूसरा सार्वजनिक जीवन। बाहर के लोग हमारे बारे में क्या सोचते हैं? वे सोचते हैं कि विधायक, मंत्री बहुत अच्छी जिंदगी जीते हैं, लेकिन वास्तव में जो लोग ये जीवन जीते हैं, आप उनसे पूछें। यदि राजनीतिज्ञों के वास्तविक जीवन की जानकारी यथार्थ में लोगों को होगी तो निश्चित रूप से हमारे प्रति वे सहानुभूति रखेंगे। मैं आज के इस अवसर पर समाज से यही अपेक्षा करूँगा कि वे हमारे प्रति भी वही भाव रखें जो उनका अन्य लोगों के प्रति होता है, तो ये हमारे प्रति समाज की बड़ी कृपा होगी। अध्यक्ष महोदय, नौवीं विधानसभा के दिवंगत विधायक रूगनाथ सिंह अंजाना जी मेरे साथ रहे हैं। ये भी जमीन से जुड़े हुए विधायक थे। वे विधानसभा में बहुत कम बोलते थे, लेकिन अपने क्षेत्र के प्रति बहुत अधिक सक्रिय रहते थे। इन दोनों शख्सियतों के लिए मेरी ओर से विनम्र श्रद्धांजलि। ईश्वर उनकी आत्मा को शांति दे, उनके परिवार को ये गहन दुख वहन करने की शक्ति दे। मैं उनके लिए पुनः अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ।
श्रद्धांजलि अर्पित करने के बाद सदन ने दिवंगतों के सम्मान में दो मिनट का मौन रखा। इसके बाद अध्यक्ष नर्मदा प्रसाद प्रजापति ने सदन की कार्यवाही कल सुबह ग्यारह बजे तक के लिए स्थगित कर दी। गौरतलब है कि विधानसभा की आज की कार्यसूची में विधि एवं विधायी कार्य मंत्री पीसी शर्मा को संसद के दोनों सदनों में पारित हो चुके एक सौ छब्बीसवें संविधान संशोधन विधेयक दो हजार उन्नीस और उस पर लोकसभा और राज्यसभा की कार्यवाहियों को सदन के पटल पर रखना तथा इसके बाद इसे संकल्प के रूप में पारित करने का प्रस्ताव करना शामिल था। अब ये कार्रवाई शुक्रवार की कार्यसूची में फिर शामिल कर संकल्प सदन में पेश और पारित किया जाएगा। विधानसभा समीक्षा समाप्त हुई।